नमस्कार दोस्तों, GovExamInfo में आपका स्वागत है। तो आज है सेट फाइव teaching Aptitude, शिक्षण अभिरुचि और शिक्षण कला का। तो आज हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। तो सभी एल टी कैंडिडेट्स का आज के वीडियो में स्वागत है। तो आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। आज भी हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पर, जिसमें हम कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और बाकी जो इंपॉर्टेंट सिलेबस के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन बनाए गए हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और शुरू करने से पहले अगर आप अभी टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ लें, वहाँ पर आपको सारे पीडीएफ मिलते रहेंगे। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, शिक्षण अभियोग्यता से तात्पर्य है, यानी कि teaching Aptitude मीन्स, ये आपको बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं डिवोशन टुवर्ड्स टीचिंग वर्क, यानी कि शिक्षण कार्य के प्रति समर्पण। दूसरा ऑप्शन है desire to become a teacher, यानी शिक्षक बनने की इच्छा, इसका तात्पर्य है। तीसरा ऑप्शन है all the requisite abilities for profession of a teacher, यानी कि शिक्षक के व्यवसाय की सभी वांछित योग्यता रखना। फोर्थ ऑप्शन है गुड रैपर्ट विथ स्टूडेंट, यानी कि छात्र से अच्छा मेलजोल रखना। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए आपको बताना है। तो शिक्षक योग्य अभियोग्यता से तात्पर्य क्या है ये आपको बताना है। देखिए ये जो क्वेश्चन है आपका ये प्रीवियस ईयर पूछा जा चुका है, तो इसी तरह के और भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो शिक्षण अभियोग्यता का तात्पर्य आपको मालूम होना चाहिए। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो मैं आपको बताता हूँ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, यानी कि all the requisite abilities for profession of a teacher, यानी कि शिक्षक के व्यवसाय की सभी वांछित योग्यता रखना शिक्षक अभियोग्यता से तात्पर्य है इसका। तो ये राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा, शिक्षक के व्यवसाय की सभी वांछित योग्यताएं रखना शिक्षक अभियोग्यता से तात्पर्य है। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेकंड है आज का। C W S N stands for, ये आपको बताना है, यानी कि सी डब्ल्यू एस एन का मतलब क्या है ये आपको यहाँ पर बताना है। ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है चिल्ड्रन विथ स्ट्रॉन्ग नीड्स, यानी कि मजबूत ज़रूरत वाले बच्चे। ऑप्शन बी है यहाँ पर चिल्ड्रन विथ सिंगल नीड, यानी कि एकल आवश्यकता वाले बच्चे। सी है यहाँ पर चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स, यानी कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चे। डी है यहाँ पर क्रिएचर विथ सॉफ्ट नीड, यानी कि मुलायम आवश्यकता वाले जीव या प्राणी। तो सी डब्ल्यू एस एन का मतलब क्या होता है, इस तरह से भी फुल फॉर्म पूछे जा सकते हैं, तो ये आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर बताता हूँ यहाँ पर। इसका राइट आंसर है विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, यानी कि जो चिल्ड्रंस होते हैं, जो जिनकी स्पेशल नीड्स होती है, वो इसका फुल फॉर्म है चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स। तो ये राइट आंसर ऑप्शन सी। तो इसको ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन दोबारा से पूछा जा सकता है। सी डब्ल्यू एस एन का फुल फॉर्म है चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स, तो ये राइट आंसर ऑप्शन सी।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, which of the following, question number third है, which of the following is not an element of counselling, यानी कि आपको ये बताना है कि निम्न में से कौन परामर्श यानी कि काउंसलिंग का एक एलिमेंट तत्व नहीं है। ठीक है, तो ये बताना है आपको। ऑप्शन देखते हैं, साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू, दूसरा कॉन्फिडेंस यानी कि आत्मविश्वास, तीसरा है professional growth in professional growth यानी कि कार्य में तरक्की, फोर्थ ऑप्शन है संचार यानी कि कम्युनिकेशन। ये आपको बताना है कि इनमें से कौन सा काउंसलिंग का एलिमेंट नहीं है या नहीं होना चाहिए। तो देखिए इंटरव्यू बिल्कुल एक काउंसलिंग का एलिमेंट है, कॉन्फिडेंस भी यहाँ पर आपका जो काउंसलिंग है उसमें आता है, एलिमेंट है इसका। संचार भी यहाँ पर आपका काउंसलिंग का एक एलिमेंट है। तो कौन सा नहीं है? प्रोफेशनल ग्रोथ, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। कौन सा नहीं पूछा गया यानी कि कार्य क्षेत्र में तरक्की से जो है आपका प्रोफेशनल ग्रोथ जो है वो काउंसलिंग से इसका लेना देना बिल्कुल नहीं है। ये एक तरह से आपका कह सकते हैं आउटकम हो सकता है आपका, पर ये एलिमेंट नहीं है काउंसलिंग का, तो ये ध्यान में रखिएगा, कार्य क्षेत्र में तरक्की काउंसलिंग का एलिमेंट नहीं है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है आपका, Braille method and tape recording can be used as educational provisions provision for, यानी कि ब्रेल विधि और टेप रिकॉर्डिंग को इसके लिए शैक्षिक प्रावधान के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। आ, किसके लिए? ऑप्शन ए देखिए, दृष्टिबाधित छात्रों के लिए यानी कि विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स, दूसरा ऑर्थोपेडिक छात्र यानी कि ऑर्थोपेडिक छात्र, ऑर्थोपेडिक इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स के लिए, या फिर श्रवण बाधित छात्र यानी कि हियरिंग इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स यानी कि जिनको सुनाई नहीं देता है। फोर्थ है शारीरिक रूप से विकलांग छात्रों के लिए यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड स्टूडेंट्स। तो ब्रेल विधि और टेप रिकॉर्डिंग को इनमें से किसके लिए उपयोग, ये जो प्रावधान है शैक्षिक प्रावधान, वो किसके लिए उपयोग में उपयोग में इस्तेमाल किया जा सकता है, ये आपको बताना है। तो देखिए ब्रेल विधि और टेप रिकॉर्डिंग विधि की बात करें तो देखिए ब्रेल मेथड होता है आपका टच करके सीखना। आपने देखा होगा जो दृष्टिबाधित छात्र होते हैं वो टच करके किसी चीज़ को सुनते हैं या फिर टेप रिकॉर्डिंग यानी कि सुन करके। फॉर एग्जांपल जैसे आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इसमें वॉइस आ रही है, तो आप किसी ऐसे कैंडिडेट को या इसी तरह का कोई भी अगर एजुकेशनल वीडियो है और उसमें आप किसी चीज़ को रिकॉर्ड करके किसी स्टूडेंट को सुनाते हैं तो उससे भी वो ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, नॉलेज गेन कर सकता है। तो इसी तरह से ये विधि बनाई गई थी, ब्रेल विधि और टेप रिकॉर्डिंग विधि, जिससे जो आपका दृष्टिबाधित छात्र हैं यानी कि विजुअली इम्पेयर्ड इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स हैं उनको यहाँ पर फ़ायदा पहुँच सके। तो देखिए ब्रेल मेथड यानी कि टच करके सीखना इसका मीनिंग होता है, और टेप रिकॉर्डिंग तो आप जानते ही हैं, यानी कि रिकॉर्डेड वॉइस में आपको सुनाया जा सके, कोई भी एजुकेशनल जो टॉपिक है वो आपको यहाँ पर बताया जा सके। तो ये इसका जो राइट आंसर वो है आपका दृष्टिबाधित छात्रों के लिए। या तो छात्र टच करके शब्दों को पहचान सकता है या जो भी मटेरियल है उसको पहचान सकता है और उसको उसके द्वारा समझाया जा सकता है, या फिर वो टेप रिकॉर्डिंग यानी कि रिकॉर्डेड वॉइस के द्वारा यहाँ पर नॉलेज गेन कर सकता है। तो इसका राइट आंसर है ब्रेल विधि और टेप रिकॉर्डिंग को किसके लिए शैक्षिक प्रावधान के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि ये किया जा सकता है आपका विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स के लिए। तो ध्यान रखिएगा। देखिए ब्रेल विधि की बात करें तो इसका भी थोड़ा नॉलेज ले लेते हैं। देखिए Braille is a system of touch, यानी कि टच करके सीखना, यानी कि ये बेसिकली आपका जो 1824 में, 1824 में, 1824 में इस विधि को इन्वेंट किया गया था ब्रेल द्वारा, ठीक है। लुइस ब्रेल नाम था क्रिएटर का जिन्होंने ये इन्वेंट किया था। तो इन्होंने ऐसे स्टूडेंट्स के लिए, ऐसे व्यक्तियों के लिए जो दृष्टिबाधित हैं उनके लिए ये विधि यहाँ पर इन्वेंट की गई थी ब्रेल मेथड, और ये किया था आपका 1824 में लुइस ब्रेल ने। तो ये हो गया आपका। तो आप ये समझ गए इसका राइट आंसर है दृष्टिबाधित छात्रों के लिए ये विधि यूज़ में लाई जाती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number fifth, question number fifth है डिसलेक्सिया इज रिलेटेड विथ, यानी कि डिसलेक्सिया किससे संबंधित है ये आपको बताना है। ऑप्शन देख लेते हैं। पहला है प्रॉब्लम इन रीडिंग यानी कि पढ़ने में समस्या, दूसरा है प्रॉब्लम इन कैलकुलेशन यानी कि गणना करने में समस्या, तीसरा है प्रॉब्लम इन राइटिंग लिखने में समस्या, फोर्थ है ऑप्शन डी है लैंग्वेज डिसऑर्डर यानी कि भाषा का विकार है ये। तो डिसलेक्सिया कौन सा है ये आपको बताना है। तो देखिए डिसलेक्सिया जो है ये बेसिकली प्रॉब्लम इन रीडिंग है, यानी कि पढ़ने में जिन छात्रों को समस्या होती है उसको यहाँ डिसलेक्सिया कहते हैं, यानी कि डिसलेक्सिया से ग्रसित कह सकते हैं। तो डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? पढ़ने में समस्या यानी कि प्रॉब्लम इन रीडिंग। देखिए इसमें क्या होता है कि जो स्टूडेंट है वो सिमिलर वर्ड्स को जो दिखने में सिमिलर लगते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल सौ और वॉज है तो वो सौ को वॉज पढ़ेगा इस तरह से, या फिर नाइन और सिक्स है तो वो नाइन को सिक्स पढ़ेगा या सिक्स को नाइन, इस तरह से ये प्रॉब्लम होती है। तो ये ये एक तरह का विकार है डिसलेक्सिया जो स्टूडेंट्स में आ जाता है। तो इसे किससे संबंधित है? पढ़ने में समस्या से। देखिए इसी तरह यहाँ पर गणना की बात करें तो गणना में जो प्रॉब्लम होती है, कैलकुलेशन में जो प्रॉब्लम होती है उसे कहते हैं डिसकैलकुलिया। ये भी ध्यान रखिएगा, इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। डिसकैलकुलिया किससे संबंधित है? गणितीय संबंधी विकार है ये, ठीक है। इसके अलावा लिखने में लिखने की बात करें तो डिसग्राफिया यानी कि जो लिखने में प्रॉब्लम होती है उसके लिए है ये। और उसके बाद भाषा में विकार यानी कि जो आपका डिस्फेजिया, भाषा में विकार को कहते हैं डिस्फेजिया, लैंग्वेज डिसऑर्डर। तो ये हो गया आपका। तो डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? पढ़ने में समस्या, गणना के लिए डिसकैलकुलिया कहते हैं, और इसके अलावा जो लिखने में समस्या उसे कहते हैं डिसग्राफिया। तो ये ध्यान में रखिएगा, इससे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, personality of an individual is which aspect of his behaviour. व्यक्तित्व किसी व्यक्ति के व्यवहार का कौन सा पक्ष है? ऑप्शन ए कॉग्निटिव संज्ञानात्मक, बी नॉन कॉग्निटिव गैर संज्ञानात्मक, सी है बौद्धिक पक्ष यानी कि इंटेलेक्चुअल एस्पेक्ट, डी है एक्सटर्नल एस्पेक्ट यानी कि बाह्य पक्ष। देखिए ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर पूछा गया है। क्वेश्चन ये है कि जो व्यक्तित्व किसी व्यक्ति व्यक्तित्व किसी व्यक्ति के व्यवहार का कौन सा पक्ष है ये बताना है। कॉग्निटिव, नॉन कॉग्निटिव, इंटेलेक्चुअल या फिर एक्सटर्नल। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है आपका गैर संज्ञानात्मक पक्ष है। कॉग्निटिव का मतलब होता है यानी कि अपनी ज्ञानेंद्रियों से कुछ बाहरी चीज़ों को समझ लेना और ये जानने की कोशिश करना जो आपके आसपास हो रहा है उसको अपने संज्ञान में लाना, यानी कि संज्ञानात्मक पक्ष इसे कहते हैं। इसी तरह इसका अपोजिट होता है गैर संज्ञानात्मक पक्ष, नॉन कॉग्निटिव एस्पेक्ट। और व्यक्तित्व किसी व्यवहार किसी व्यक्ति के व्यवहार का नॉन कॉग्निटिव एस्पेक्ट है। तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number seventh, modify to modify undesirable behaviour of the student the most effective method is, यानी कि छात्र के अवांछनीय व्यवहार को संशोधित करने के लिए सबसे प्रभावी तरीका है। Option A to punish the student, यानी कि छात्रों को दंड दिया जाए, यानी कि पनिशमेंट दिया जाए। दूसरा है इससे बचना, टू अवॉइड इट, यानी कि उनके जो व्यवहार है, अवांछनीय व्यवहार है, अनडिजायरेबल बिहेवियर है, उससे बचना, यानी कि उसको अवॉइड कर देना। या फिर C to inform in to it to the parents, यानी कि माता पिता को इसकी सूचना देना। डी है to find out the cause of undesirable behaviour and suggest remedies. तो देखिए आपके अनुसार क्या होना चाहिए इसका आंसर आप बता सकते हैं। देखिए बिल्कुल छात्र को दंडित करना यहाँ पर, यानी कि पनिश करना बिल्कुल भी यहाँ पर प्रभावी तरीका नहीं हो सकता है। इससे बचना भी बिल्कुल सही तरीका नहीं है। माता पिता को इसकी सूचना दे देना भी बिल्कुल सही तरीका नहीं है। तो इसका राइट आंसर है आपका जो उसके अंदर अवांछनीय व्यवहार है, यानी कि अनडिजायरेबल बिहेवियर है, वो क्यों है, उसका कारण क्या है और उसका जो आपका रेमेडी है वो कैसे किया जाए, इसके लिए सुझाव देने देना, यानी कि अवांछनीय व्यवहार के कारणों का पता लगाने और उपचार का सुझाव देने के लिए ये सबसे प्रभावी तरीका है किसी भी छात्र के लिए यहाँ पर अवांछनीय व्यवहार को संशोधित करने के लिए। तो ये हो गया इसका राइट आंसर ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number eight, Who was the founder of kindergarten method? Kindergarten विधि के संस्थापक कौन थे? पहला ऑप्शन है फ्रॉबेल, दूसरा है मॉन्टेसरी या फिर कुक या फिर डाल्टन। तो ये बताना है आपको जो किंडरगार्टन विधि है वो किसने इन्वेंट किया था या फिर उसके संस्थापक कौन है। देखिए इसका राइट आंसर है आपका फ्रेडरिक फ्रोबेल, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, ये नाम याद रखिएगा, किंडरगार्टन विधि के संस्थापक। देखिए अगर इसे प्लेवे मेथड भी कहते थे पहले, तो ये भी ध्यान रखिए अगर इससे क्वेश्चन पूछा जाए तो इसका भी राइट आंसर यही होगा फ्रोबेल, इन्होंने इसकी स्थापना की थी, प्लेवे मेथड या फिर किंडरगार्टन मेथड। तो पूरा नाम है इनका फ्रेडरिक फ्रोबेल और इन्होंने ही इस विधि की यहाँ पर स्थापना की थी, संस्थापक थे ये, किंडरगार्टन फाउंडर थे बेसिकली। तो ये राइट आंसर ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, pro founder pro founder of collective counselling is, यानी कि सामूहिक परामर्श का प्रस्तावक है। ऑप्शन ए देखिए थॉर्न, रोजर्स, विलियमसन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो प्रोफाउंडर परामर्श के प्रस्तावक थे वो थे आपके विलियमसन। तो इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। विलियमसन थे आपके सामूहिक परामर्श का प्रस्तावक कौन था? विलियमसन। तो ये राइट आंसर है आपका। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, दसवां क्वेश्चन है, learning is a form of behavioural, यानी कि सीखना व्यवहार का एक रूप है। किस तरह का रूप है ये बताना है आपको। निकासी यानी कि विड्रॉल, विस्तार यानी कि कंटिन्यूएशन, तीसरा है परिवर्तन यानी कि मॉडिफिकेशन, डी है यहाँ पर एक्सटेंशन। तो सीखना व्यवहार का एक रूप है, किस तरह का है ये? क्या ये विड्रॉल है, क्या ये कंटिन्यूएशन है, या फिर परिवर्तन मॉडिफिकेशन या फिर एक्सटेंशन है? तो देखिए जो लर्निंग है is a form of behavioural modification, यानी कि परिवर्तन का, यानी कि मॉडिफाई करता है किसी भी चीज़ को सीखने से। तो सीखना व्यवहार का एक परिवर्तन या फिर मॉडिफिकेशन है। Learning is a form of behavioural modification, C इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, which of which one of the following is not related to creative process. निम्नलिखित में से कौन रचनात्मक प्रक्रिया से संबंधित नहीं है, ये आपको बताना है। पहला है इनक्यूबेशन यानी कि उष्मायन, दूसरा है प्रेरणा मोटिवेशन, तीसरा है प्रिपरेशन और ऑप्शन डी है एलिमिनेशन इल्यूमिनेशन यानी कि प्रदीपन। तो आप बताइए इसमें से जो क्रिएटिव प्रोसेस है वो इससे किस कौन सा इसमें से संबंधित नहीं होना चाहिए। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है आपका प्रेरणा, यानी कि मोटिवेशन आपका क्रिएटिव प्रोसेस जो है उससे रिलेटेड नहीं है। तो ध्यान में रखिएगा। देखिए क्रिएटिव प्रोसेस की स्टेजेस की बात करें तो सबसे पहले किसी भी क्रिएटिविटी के लिए प्रिपेयर किया जाता है, फिर उसका इंक्यूबेशन होता है, फिर उसे एलिमिनेट किया जाता है और उसके बाद इवेल्युएट किया जाता है और उसके बाद नंबर फाइव पर उसका इम्प्लीमेंटेशन किया जाता है। तो ये सब पॉइंट्स जो हैं वो आपके स्टेजेस हैं क्रिएटिव प्रोसेस के, जिसमें मोटिवेशन बिल्कुल नहीं है, इससे संबंधित बिल्कुल नहीं है। तो ये राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, बार बार जो क्वेश्चन है वो ये है कि known to unknown is a, यानी कि ज्ञात से अज्ञात की ओर एक है, क्या है ये आपको बताना है। ये देखिए ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो आप बता सकते हैं इसका आंसर अगर आपने पेपर देखा है तो। तो देखिए यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या है ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन है शिक्षण विधि यानी कि टीचिंग मेथड, दूसरा शिक्षण सूत्र यानी कि टीचिंग मैगजीन, तीसरा है शिक्षण तकनीक यानी कि टीचिंग टेक्निक, डी है टीचिंग डिवाइस यानी कि शिक्षण युक्ति। तो क्या होना चाहिए ज्ञात से अज्ञात की ओर? इसका जो राइट आंसर वो है आपका शिक्षण सूत्र। शिक्षण सूत्र क्या है, ज्ञात से अज्ञात की ओर क्या है, ये अभी समझते हैं हम। तो ये राइट आंसर हो गया इसका शिक्षण सूत्र। देखिए जब भी कोई टीचर किसी बच्चों को कुछ सिखाता है, कुछ नए तथ्य बताता है, तो बच्चों के लिए हमेशा वो चीज़ कठिन होती है। यानी कि अचानक से कोई नई जानकारी दे देना और उसके पीछे की जानकारी उसको नहीं पता हो तो वो उस चीज़ को समझ नहीं पाएगा। यानी कि छात्रों को पहले, शिक्षक को पहले ये चेक करना पड़ता है कि जो छात्रों के पास पूर्व ज्ञान है यानी कि जो पहले से नॉलेज है वो कितना है, किस लेवल पर कैंडिडेट है, उसी के आधार पर वहाँ पर छात्रों को ज्ञान देना चाहिए। जैसे कि एक छोटा सा एग्जाम्पल देखें तो अगर आप किसी बच्चे को हिंदी के अल्फ़ाबेट की बात करें, क ख ग इस तरह से आप सिखाते हैं, तो पहले आप अल्फ़ाबेट सिखाते हैं। फॉर एग्जांपल छात्र को ये अल्फ़ाबेट्स मालूम है, उसी के बाद आप इससे रिलेटेड वर्ड सिखाएंगे। जैसे बचपन में सभी पढ़ते थे क से कमल, तो अगर बच्चे को सीधे कमल पढ़ाया जाए तो उसको डिफ़िकल्टी होगी, और अगर उसको ये लेटर्स का यहाँ पर नॉलेज नहीं है तो ये होता है आपका ज्ञात से अज्ञात की ओर। पहले जो स्टूडेंट के पास नॉलेज है उसको पहचानना किसी भी टीचर की जिम्मेदारी होती है। ये पता होना चाहिए टीचर को कि जो उसका स्टूडेंट है, उसका जो छात्र है वो किस लेवल पर है, और उसके अकॉर्डिंग उसको नई चीज़ें सिखाना, ये है आपका शिक्षण सूत्र ज्ञात से अज्ञात की ओर। तो ये राइट आंसर है, आप समझ गए होंगे, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, which of the following is not a characteristic of a of childhood, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा बचपन की विशेषता नहीं है। पहला ऑप्शन देखिए, एक्सट्रीम ग्रीगेरियसनेस यानी कि अत्यधिक घबराहट। दूसरा है लैक ऑफ क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा का अभाव। स्टेबिलिटी इन ग्रोथ यानी कि वृद्धि में स्थिरता। डी है participation in group and games यानी कि समूह और खेलों में भागीदारी। तो इनमें से कौन सी यहाँ पर बचपन की विशेषता नहीं है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो आपको बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है आपका जिज्ञासा का अभाव। आपने देखा होगा यानी कि लैक ऑफ क्यूरियोसिटी, देखा होगा आपने कि जो बच्चे होते हैं उनको चीज़ों को लेकर काफ़ी क्यूरियोसिटी होती है, नई चीज़ों को लेकर। फॉर एग्जांपल अगर कोई बच्चा पहली बार पेन देखता है तो उसको नॉलेज जानने की इच्छा होती है कि वो क्या चीज़ है। इसी तरह से कोई भी नई चीज़ देखता है तो किसी भी छोटे बच्चे में ये क्यूरियोसिटी ज़्यादा होती है। तो ये किसी बचपन का विशेषता नहीं है, वो है आपका जिज्ञासा का अभाव। कहने का मतलब ये है कि जिज्ञासा जिज्ञासा होती है, यानी कि ये आंसर सही है, जिज्ञासा होती है बल्कि जिज्ञासा का अभाव नहीं होता है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग समझे इसको, कई बार इसमें गलती से आप रॉन्ग आंसर कर सकते हैं। क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि कौन सा बचपन की विशेषता नहीं है, तो जिज्ञासा होता है, जबकि ऑप्शन दिया गया जिज्ञासा का अभाव, तो कौन सा है जिज्ञासा का अभाव नहीं है, ये गलत है, जिज्ञासा होती है। तो ये राइट आंसर ऑप्शन समझ गए होंगे आप। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number fourteen, out of the following which should not be kept in mind while selecting a teaching method, यानी कि निम्नलिखित में से जो शिक्षण पद्धति का चयन करते समय ध्यान में नहीं रखा जाना चाहिए वो क्या है। पहला है इंडिविजुअल डिस्टिंक्शन, व्यक्तिगत भेद। बी है पेरेंटल बैकग्राउंड, यानी कि जो अभिभावक पेरेंट्स हैं उनकी पृष्ठभूमि क्या है। सी है यहाँ पर छात्रों का मानसिक स्तर, mental level of the student, या फिर स्पेसिफिक नेचर ऑफ सब्जेक्ट, यानी फिर विषय की विशिष्ट प्रकृति। तो देखिए क्वेश्चन ईजी है, निम्नलिखित में से क्या चीज़ यहाँ पर ध्यान नहीं रखनी चाहिए, तो बिल्कुल अभिभावक की पृष्ठभूमि को ध्यान में नहीं रखना चाहिए। अभिभावक किसी भी बैकग्राउंड से हो, इन इस बात का ध्यान नहीं रखा जाना चाहिए आपके टीचिंग मेथड में, यानी कि जो पृष्ठभूमि है पेरेंट्स की वो यहाँ पर ध्यान में नहीं रखना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, a child starts fearing after seeing a black cow, black dog and black objects. This type of conditioning includes, यानी कि एक बच्चा है जो काली गाय, काले कुत्ते और काली वस्तुओं को देखकर डरने लगता है, इस प्रकार की कंडीशनिंग में शामिल है। Option A response conditioning, stimulus generalization यानी कि उद्दीपक सामान्यीकरण, या फिर सी है यहाँ पर रिस्पॉन्स जनरलाइजेशन यानी कि प्रतिक्रिया सामान्यीकरण, या फिर इनमें से कोई नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं, ये आपको बताना है। आई थिंक ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उतना ध्यान में नहीं आ रहा है मुझे, तो अगर आपको मालूम है प्रीवियस ईयर है तो बता सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि अगर कोई बच्चा काली गाय, काले कुत्ते और काली वस्तुओं को देखकर डरने लगता है तो इस प्रकार की जो कंडीशनिंग है वो उसमें क्या शामिल होता है। तो देखिए इसे कहते हैं आपका स्टिमुलस जनरलाइजेशन, यानी कि उद्दीपक सामान्यीकरण। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। जैसे ये बेसिकली ये है कि कोई बच्चा काले रंग से अगर डरता है तो वो किसी भी काली चीज़ को देखकर डरने लग जाता है। तो ये क्या होता है, चाहे वो कोई भी वस्तु हो या कोई भी चीज़ हो, तो बच्चा उस चीज़ से डरने लग जाता है। तो ये है आपका स्टिमुलस जनरलाइजेशन, यानी कि किस कंडीशन में शामिल होता है ये आपका उद्दीपक उद्दीपक सामान्यीकरण। तो ये राइट आंसर इसका ऑप्शन बी। तो दोस्तों ये थे आज के फिफ्टीन क्वेश्चंस और आई होप आपको ये समझ में आए होंगे। अगर आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट करके बता दें, और इसी तरह की और भी वीडियोस आएंगे समय समय पर। तो तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक और सेट के साथ।